हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही इंटरेस्टिंग रेसिपी Oats के laddu, जिनमें है प्रोटीन्स एंड फाइबर्स। इन laddu को बनाने में हम गुड़ का यानी Jaggery का इस्तेमाल करेंगे, नॉट शुगर यानी चीनी का इस्तेमाल हम यहाँ पर नहीं करेंगे। ये laddu बनाने में जितना आसान है उससे ज़्यादा ये हेल्दी एंड टेस्टी हैं। तो फ्रेंड्स, आज की ये रेसिपी अगर आपको पसंद आई तो आप रेसिपी को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए हम laddu बनाना स्टार्ट करते हैं। laddu बनाने के लिए हमने यहाँ पर एक कप Oats ले लिए हैं। आधा कप हमने यहाँ पर गुड़ ले लिया है। गुड़ को हमने छोटे-छोटे पीस में कट कर लिया है ताकि ब्लेंड करने में आसानी रहे। और यहाँ पर थोड़े से हमने Dry fruits ले लिए हैं, तो मेरे पास यही Dry fruits अवेलेबल थे, मैंने ये ले लिए हैं। आपके पास और हो तो आप इसमें और Dry fruits ऐड कर सकते हैं। उसके बाद हम यहाँ पर इनको रोस्ट करते हैं। एक चम्मच घी डालेंगे, गैस का फ्लेम एकदम लो कर देंगे और जो हमने Dry fruits लिए हैं इनको हम रोस्ट कर लेते हैं। रोस्ट हम इसलिए कर रहे हैं ताकि ये Dry fruits थोड़े से हार्ड हो सके, क्योंकि हमें इनको ब्लेंड करना है। अगर हम इनको ऐसे ही डाल देंगे तो ये एक पेस्ट के रूप में आ जाएंगे और रोस्ट करने से ये थोड़ा सा हार्ड हो जाएंगे तो आसानी से ब्लेंड हो जाएंगे। बस एक से डेढ़ मिनट के लिए एकदम लो फ्लेम पर इनको रोस्ट कर लेना है। हल्का सा कलर इनका चेंज हो गया है। अब हम इनको निकाल लेते हैं और अब हम Oats को भी रोस्ट करने जा रहे हैं। तो Oats को हमें एकदम लो फ्लेम पर एक से डेढ़ मिनट के लिए ही रोस्ट करना है। बस इसका कलर थोड़ा सा ही ब्राउन हो जाए, बस वहीं तक हम इनको रोस्ट करेंगे। तो अब ये अच्छे से रोस्ट हो चुके हैं। अब हम इनको दो तीन मिनट के लिए हल्का सा ठंडा कर लेते हैं। उसके बाद हम इन्हें एक ब्लेंडर जार में डाल लेंगे। हमें इनका एक फाइन सा पाउडर बनाना है। तो मैंने इनको ब्लेंडर जार में डाल लिया है और साथ में ही हम यहाँ पर डालेंगे गुड़। तो गुड़ और Oats हम दोनों को एक साथ ब्लेंड करेंगे, दोनों का अच्छा सा पाउडर बनाएंगे। हमने Dry fruits का पाउडर बना लिया है, ये देखिए। तो चलिए हम इसको मिक्सिंग बाउल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। और जो हमने Oats को रोस्ट किया था उसका भी अच्छे से पाउडर हमने बना लिया है। एकदम फाइन बारीक पाउडर हमें बनाना है इस तरह का। तो इसको भी हम सेम मिक्सिंग बाउल में ऐड कर लेते हैं, यानी उसमें निकाल लेते हैं। अब हम यहाँ पर Dalchini का आधा चम्मच पाउडर डालेंगे और एक से डेढ़ चम्मच देसी घी डालेंगे। बस आपको ये ध्यान रखना है, हमें यहाँ पर केवल घी डालना है, न कि रिफाइंड। अब हम इसको मिलाएंगे अच्छे से, इस तरह से मिलाएंगे और इसकी मुट्ठी सी बना के देख लेंगे। ये देखिए बहुत ही आसानी से मुट्ठी बन रही है, laddu आसानी से ब्लेंड हो रहे हैं। तो बहुत ही इजी सी ये देखिए बहुत ही बढ़िया laddu बन गए हैं। ये देखिए।
तो इसी तरह से हम सारे लड्डू को बना लेंगे। देखने में आपको ये एकदम पाउडर सा लग रहा होगा, लेकिन हमने यहाँ पर गुड़ को भी ब्लेंड किया हुआ है Oats के साथ में, तो laddu आसानी से बन जाएंगे। तो मैंने यहाँ पर एक कप Oats से आधा किलो laddu बनाकर तैयार कर लिए हैं। ये laddu हेल्दी होने के साथ साथ टेस्टी भी बहुत ही ज़्यादा हैं। बच्चों से लेकर बड़ों तक को सभी को ये बहुत ज़्यादा पसंद आने वाले हैं। मेजरमेंट का डब्बा या तिबल कर सकते हैं और इन लड्डों को एक बार बनाकर पंद्रह बीस दिन के लिए आराम से स्टोर करके रख सकते हैं। इन लड्डों को रखने के लिए फ्रिज की ज़रूरत भी नहीं होती है। बस आपको कांच का एयरटाइट कंटेनर लेना होगा, उसमें इन लड्डों को स्टोर करें। और मेजरमेंट मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, तो फ्रेंड्स वहां से भी आप नोट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स आज की ये रेसिपी अगर आपको पसंद आई हो तो लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।